Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम Rajasthan State की Counseling अपडेट के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो प्रोविजनल Seat Matrix दे रखा है इन्होंने, ये क्या है। स्टूडेंट को काफी सारा इस पे डाउट है। दूसरी अपडेट के बारे में हम बात करेंगे कि इसकी चॉइस फिलिंग कब तक है, और तीसरी अपडेट के बारे में बात करेंगे कि fees कौन से कॉलेज की कितनी है, क्योंकि इस बार रिवाइज्ड fees कर दी गई है और fees इंक्रीज कर दी गई है हर एक कॉलेज की। तो इस वीडियो में सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो प्रोविजनल Seat Matrix दे रखा है 26 अक्टूबर 22 का, इसमें जो नोटिस दे रखा है ये क्या है। तो ये जो प्रोविजनल Seat Matrix है ये पीजी के लिए है, गलती से उन्होंने यूजी की वेबसाइट पर डाल दिया है, यानी कि अभी पीजी की भी ऑफलाइन Counseling चल रही है और उसकी जो Seat Matrix है वो पीजी की वेबसाइट की बजाय यूजी की वेबसाइट पर अपलोड कर दी है। इसलिए कोई भी स्टूडेंट इस Seat Matrix को देख करके टेंशन में ना आ जाएँ। अभी नेक्स्ट चॉइस फिलिंग की बात करें तो चॉइस फिलिंग की लास्ट डेट 27 अक्टूबर 22 है। इसका सबसे पहले आपको registration fees पे करना है। Registration fees government और राजमैस की कंडीशन में ये 5000 OBC, SC, ST, MBC candidate के लिए है। जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए 10,000 रुपीज registration fees पे करने के बाद आप चॉइस फिल कर सकते हैं। ध्यान रहे चॉइस फिलिंग की लास्ट डेट आज 27 अक्टूबर 22 तक है। इसके बाद में आप चॉइस फिलिंग नहीं कर पाएँगे। इसका result 31 अक्टूबर 22 को आ जाएगा और 28 अक्टूबर 22 से आप ऑनलाइन application form जो आपने फिल किया है उसका प्रिंट ले सकते हैं। तो ये तो रहा इसका शेड्यूल Rajasthan State की Counseling का। अब बात करते हैं हम fees की। तो इस बार Rajasthan State ने जो fees फिक्स की है वो सभी government college, जो पुराने government college थे उनकी, और जो राजमैस के अंडर जो कॉलेज थे जैसे कि भीलवाड़ा, पाली, चूरू, डूंगरपुर, बाड़मेर, ये जो नए कॉलेज अभी खुले हैं धौलपुर, सिरोही, इन सब की जो government seat की जो fees है वो साठ हजार आठ सौ रुपए फिक्स कर दी है। ये पहले अलग-अलग हुआ करती थी, ये अभी फिक्स कर दी गई है। लेकिन ये इनमें government seat की fees ही है। इसमें आप admission fees, कासन मनी, इसके अलावा स्पोर्ट्स का और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का, ये सारी fees देख सकते हैं। हॉस्टल fees भी फिक्स कर दी गई है। इसमें एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस और गर्ल्स कैंडिडेट के लिए सरकारी ट्यूशन fees माफ हो जाएगी, यानी कि जो साठ हजार आठ सौ रुपए ट्यूशन fees है वो माफ हो जाएगी एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस और गर्ल्स कैंडिडेट के लिए। लेकिन जो बाकी पार्ट बी के जो fees है इसमें, और इसके अलावा admission fees, कासन मनी, ये जो है पार्ट बी के, ये सारे के सारे लगेंगे, यानी साठ हजार आठ सौ रुपए इन कैंडिडेट्स के लिए नहीं लगेंगे, ये ट्यूशन fees माफ हो जाएगी। इसके बाद में 5% की बढ़ोतरी होगी हर साल इसमें, ट्यूशन fees में, admission fees में, कौशन मनी जो आप डिपॉजिट कर रहे हैं इनमें फाइव परसेंट की बढ़ोतरी हर साल की जाएगी इसमें। इसके बाद में ये साढ़े चार साल की fees लगेगी। तो ये तो government seat के लिए है। अब जो पेमेंट seat है, इन चार जो नए कॉलेज हैं, राजमहस के जो कॉलेज हैं, इनकी जो government seat के अलावा जो मैनेजमेंट seat है उसकी fees आठ लाख छब्बीस हजार नौ सौ रुपये सभी के लिए है। ये इसमें कोई किसी भी प्रकार की छूट नहीं है। जो government seat है इनमें साठ हजार आठ सौ रुपये मैंने बताई दी है, लेकिन जो इनमें मैनेजमेंट सीटें हैं जैसे भीलवाड़ा, पाली, डूंगरपुर, बाड़मेर, भरतपुर, धौलपुर, सिरोही, चित्तौड़गढ़, गंगानगर, ये जो इनकी पेमेंट seat है वो आठ लाख छब्बीस हजार नौ सौ है और साठ हजार आठ सौ सभी की government fees है। तो पेमेंट seat ध्यान रहे, ये पेमेंट seat आठ लाख छब्बीस हजार नौ सौ रुपए है। इसके बाद में इसमें जो एनआरआई की fees है वो एनआरआई की fees फर्स्ट और second सेमेस्टर में thirty thousand seventy five USD dollar आपको admission के टाइम में डिपॉजिट करने होंगे। और फिर तीसरे सेमेस्टर से अंतिम सेमेस्टर जो सात सेमेस्टर बचे रहते हैं उनकी sixteen thousand five hundred thirty seven USD dollar पर सेमेस्टर ये देनी होगी एनआरआई कैंडिडेट्स को। तो ये fees का government college के लिए जो स्ट्रक्चर है वो इस प्रकार से है। अभी private Colleges में दो कॉलेज की fees कम हुआ करती थी, अनंता और अमेरिकन की, ये 15 लाख थी पिछले साल तक, ये इसको इंक्रीज करके 18 लाख रुपए कर दी है इसमें। और इसमें हॉस्टल का टू लाख, थ्री पॉइंट फाइव लाख, फोर लाख ये अलग-अलग कर दिए हैं इसमें, और वन टाइम registration fees लगेगी। तो राजस्थान में इन दो कॉलेजों की कम हुआ करती थी fees, वो भी बढ़ा दी है। एमजी की फिलहाल 15 लाख है, लेकिन उसकी कट ऑफ ज्यादा जाती है। तो ये private Colleges की fees है। बाकी जो private Colleges हैं उनका Fees Structure आप इनकी वेबसाइट पर हर एक कॉलेज का Fees Structure मिल जाएगा, तो आप देख सकते हैं इनका Fees Structure. तो ये Rajasthan State की counseling अपडेट थी। अभी तक की fees इंक्रीज के बारे में, शेड्यूल के बारे में मैंने बता दिया है, और काफी सारे स्टूडेंट्स को डाउट हो रहा था जो seat Matrix के बारे में, उसको भी मैंने क्लियर करने की कोशिश की है। तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखें। इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हर एक state quota counseling की, MCC की counseling की सारी अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी। वीडियो को लाइक व शेयर करें, और वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक करें, अदरवाइज पसंद नहीं आता है तो इसको आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।